अभी करंट में जो है ना, एक नहीं, हजार नहीं, लाखों मेंबर्स को जो है एक प्रॉब्लम आ रही है। प्रॉब्लम बैंक केवाईसी को लेकर आ रही है। जब कोई pf मेंबर उसका जो pf uan अकाउंट है उसके साथ अपना बैंक अकाउंट ऐड करने की जो रिक्वेस्ट सबमिट करता है, तो जैसे रिक्वेस्ट सबमिट कर देता है उसके बाद बैंक के पास जब रिक्वेस्ट जाती है तो बैंक की तरफ से उनकी जो केवाईसी है वो रिजेक्टेड कर दी जाती है। यहाँ पर स्टेटस में दिखा देता है रिजेक्टेड और यहाँ पर रिमार्क में आ जाता है rejected due to name mismatch. तो अगर आपको भी ये प्रॉब्लम आ रही है, आपकी भी केवाईसी बैंक की तरफ से बार बार रिजेक्ट हो रही है, तो आज की ये वीडियो देखने के बाद आपको समाधान मिल जाएगा और 101% आपकी जो केवाईसी है वो अप्रूव हो जाएगी बैंक की तरफ से। अगर ये वीडियो पूरी देख लेते हो, इस वीडियो में जो जानकारी मैं आपको शेयर करूंगा, जो स्टेप मैं आपको बताऊंगा, अगर वो फॉलो कर लेते हो तो। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रदीप, आप देख रहे हैं technology up. हमने टेलीग्राम पर भी चैनल बना लिया है, अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। जब भी कोई नया अपडेट आता है सबसे पहले मैं टेलीग्राम पर अपडेट प्रोवाइड कर देता हूं। और लगे हाथ मेरे जो इंस्टाग्राम ट्विटर आईडी है, अभी तक फॉलो नहीं किया तो फॉलो भी कर लीजिएगा। पसंद काफ़ी आ गए हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कंप्लीट जानकारी मिलेगी। 101% इस वीडियो में आपको जो है सॉल्यूशन मिलेगा। अब चलिए बात करते हैं मेन मुद्दे की। इस प्रॉब्लम का एक कारण है, वो ये है कि जो आपका pf uan अकाउंट है उसमें जो आपकी डिटेल है, आपका नाम, डेट ऑफ बर्थ, जेंडर, जो भी आपकी डिटेल है वो, और आपके आधार कार्ड में जो आपकी डिटेल है वो, और आपके बैंक अकाउंट में जो आपकी डिटेल है वो, वो मैच नहीं हो रही। उसी वजह से जो है ये रिजेक्ट हो जाती है, क्योंकि आपके तीनों जगह जो है ना आपकी डिटेल सेम नहीं है, इसी वजह से आपका बैंक अकाउंट जो है वो वेरीफाई नहीं हो पा रहा। कारण तो यही है, बट epfo की तरफ से ऐसा कोई भी कुछ जानकारी शेयर नहीं करी है, ऐसा कोई रूट कॉज, ऐसा कोई समाधान जो है नहीं बताया है। epfo यही कहता है ग्रीवेंस डालोगे तो कि बैंक की तरफ से सेंट्रल, सेंट्रल लेवल पर जो है केवाईसी बैंक की तरफ से वेरीफाई होती है, हमारा इसमें कोई भी रोल नहीं है। ठीक है, तो आपकी डिटेल अगर सही, सब कुछ सही है, सब जगह ओके है, फिर भी रिजेक्ट हो रही है, तो मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आपका जो बैंक अकाउंट नंबर है कौन से बैंक में है उस बैंक में जाइए और उस बैंक में जब जाएंगे तो वहाँ पर जाकर अपनी केवाईसी दोबारा से करवाइए। दोबारा से जब केवाईसी करवाएंगे, जब दोबारा से केवाईसी हो जाएगी, उसके बाद 4 से 5 दिन के बाद दोबारा से बैंक अकाउंट नंबर ऐड करने की रिक्वेस्ट सबमिट कीजिए, आपकी केवाईसी जो है बैंक की तरफ से अप्रूव हो जाएगी। अगर तब भी नहीं होती है तो फिर आपको क्या करना है, आपका जो बैंक अकाउंट नंबर है ना उसमें आपका नाम सन ऑफ श्री आपके पिताजी का नाम रहेगा, तो आपको बैंक के, बैंक में जाना है और बोलना है कि भाई ये जो आपने मेरा नाम और सन ऑफ श्री पिताजी का नाम है ना, सन ऑफ श्री इसको हटा दो और दूसरा जो है एक कॉलम ऐड कर दो फादर नेम का। तो ये काम आपको करवाना है। अगर उसके बावजूद भी ये भी आपने करवा लिया कि प्रदीप भाई मेरा जो बैंक अकाउंट की जो पासबुक थी उसमें पहले जो है मेरा नाम सन ऑफ श्री मेरे पिताजी का नाम था, अब मैंने जो है ओनली मेरा नाम ही आ रहा है, सन ऑफ श्री मेरे पिताजी का नाम हटवा के मैंने नीचे जो है एक और लाइन जुड़वा दी फादर नेम का, वहाँ पर मेरा पिताजी का नाम आ रहा है, बट अब भी जो है मेरी केवाईसी जो है रिजेक्ट हो रही है। तो अब मैं क्या करूं। तो तीसरा समाधान ये है कि आप जो है ना फ्रेश, आप अपना एक नया बैंक अकाउंट जो है किसी दूसरे बैंक में ओपन करवाइए। अगर फ्रेश अकाउंट ओपन नहीं करवाना चाहते तो अगर आपके पास कोई दूसरा बैंक अकाउंट नंबर है तो वो आप ऐड कर लीजिए, 101% आपकी जो प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगी। पहले मैं आपको प्रूफ दिखा देता हूं, फिर जो है और इस मुद्दे पर बात करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आ गया हूँ अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर और यहाँ पर देखिए E P F U N login मैंने सर्च किया तो यहाँ पर आ गया unified portal hyphen M M dot E P F India dot G O V dot I N. यहाँ पर मैंने इसको ओपन कर लिया और यहाँ पर पूरी डिटेल मेंशन करके मैं साइन इन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने सक्सेसफुली साइन इन लॉगिन कर लिया है। मैसेज आता है, एक अलर्ट आता है, इसको कर देते हैं लेटर। अब यहाँ पर देखिए प्रोफाइल इंफॉर्मेशन में यहाँ पर अभी देख सकते हो बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पर आ रहा है नॉट अवेलेबल, बंद कर देते हैं। अब यहाँ पर मैं जाता हूँ मैनेज के ऑप्शन पर और यहाँ पर क्लिक करता हूँ केवाईसी के ऑप्शन पर। ये जो केवाईसी का जो ऑप्शन है ये मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे ये मैंने सेलेक्ट किया तो यहाँ पर नीचे की तरफ आते हैं तो यहाँ पर देखिए करंटली एक्टिव केवाईसी के सेक्शन में यहाँ पर डॉक्यूमेंट दो ही दिखा रहा है, पैन, आधार, बैंक यहाँ पर नहीं आ रहा। अब यहाँ पर देखिए पहले Rejected KYC के सेक्शन में यहाँ पर जो है डॉक्यूमेंट टाइप बैंक यहाँ पर देख रहे हैं आप, और यहाँ पर स्टेटस क्या आ रहा है Rejected. रिसेंटली जो है epf ने रिजेक्ट किया था, सॉरी बैंक ने रिजेक्ट किया था 3 जून 2023 को। यहाँ पर देख सकते हो रिमार्क में क्या आ रहा है, rejected due to name mismatch. तीन बार हमने जो है रिक्वेस्ट सबमिट करी, केवाईसी भी इन्होंने करवा ली थी दोबारा से। मैंने बताया था कि भाई केवाईसी दोबारा से कराओ, तो उन्होंने केवाईसी दोबारा से करवा ली। फिर मैंने इनसे कहा कि भाई आप जो है ना आपके, मैंने आपके अपनी पासबुक मेरे को दो, तो जब मेरे को पासबुक मिली तो उसमें देखा कि इनका नाम सनोप श्री, इनके पिताजी का नाम मेंशन था। तो मैंने बोला कि यार ये जो सनोप श्री आपके पिताजी का नाम है ना, इसको हटवा के आप नीचे एक नया कॉलम ऐड करवा लो बैंक में जाकर, बैंक वालों को बोलोगे मैनेजर को तो वो कर देंगे। तो फिर वो बैंक में गए, तो यहाँ पर मैं आपको स्क्रीनशॉट भी दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर इन्होंने करवा लिया था, इनका नाम और नीचे इनका पिताजी का नाम आ गया था। उसके बावजूद भी इन, इनकी जो केवाईसी है वो बैंक की तरफ से Rejected हो रही थी। फिर मैंने इनको कहा कि भाई आपका जो है ना epf में डालोगे तो epf कोई समाधान देगा नहीं, आप अगर आपको अपना pf का पैसा निकालना है, है ना, तो आप एक काम कर लो। वो बोला भाई क्या काम करना है, मैंने कहा बैंक में जाओ, अभी आप जो है अपना पीएनबी का बैंक अकाउंट नंबर आप जो है ऐड कर रहे हो, देख सकते हो यहाँ पर PUNB, ठीक है। तो आप पीएनबी में अपना बैंक अकाउंट नंबर ओपन मत करवाओ, आप एसबीआई में अपना बैंक अकाउंट नंबर जो है ओपन करवा लो नया फ्रेश। बोला प्रदीप भाई हो जाएगा, मैंने कहा भाई 101% हो जाएगा, गारंटी ले रहा हूँ। करा नहीं हुआ तो मैंने कहा भाई करवा तो सही, कर तो सही। तो ये इन्होंने मेरे कहने पर नया बैंक अकाउंट नंबर एसबीआई में ओपन करवा लिया और फिर मेरे से बाद में कह रहा कि प्रदीप भाई चलो ठीक है, अच्छा ही है, दो अकाउंट मेरे पास हो जाएंगे एसबीआई का और पीएनबी का, तो दो होने भी चाहिए आज के टाइम में। तो मैंने कहा देखा मैं जो कहता हूँ वो सही कहता हूँ आपको, बट आपको बुरा लगता है। तो इन्होंने जो है ना एसबीआई में अपना जो है एक फ्रेश नया अकाउंट ओपन करवा लिया, 15 मिनट में इनका अकाउंट ओपन हो गया। उसके बाद हमने जो है इनकी रिक्वेस्ट सबमिट करी दोबारा से, और यहाँ पर आप देख सकते हो आईएफएससी कोड यहाँ पर आपको दिख रहा होगा का। और जैसे ही एसबीआई बैंक का जो इन्होंने नया अकाउंट ओपन करवाया था, जैसे वो यहाँ पर ऐड करा, रिक्वेस्ट सबमिट करी, भाई पहले तो यहाँ पर स्टेटस आ रहा था वेरिफिकेशन अंडर प्रोसेस आ रहा था, उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो 16 तारीख को हमने जो है रिक्वेस्ट सबमिट करी थी, मेंबर सीडेड बाय मेंबर यहाँ पर देख सकते हो। और यहाँ पर अभी स्टेटस क्या आ रहा है, pending with employer for digital signing, यानी कि बैंक की तरफ से जो है वेरीफाई हो गई है डिटेल, बैंक की तरफ से अप्रूव हो गया है। अब पेंडिंग कहां पर है, कंपनी की तरफ से, नियोक्ता की तरफ से। अब इन्होंने कंपनी को भी बोल दिया, अब कंपनी कह रही है कि हम एक दो दिन में अप्रूव कर देंगे, और जैसे ही कंपनी अप्रूव करेगी इनका बैंक अकाउंट नंबर जो है ऐड हो जाएगा, लिंक हो जाएगा, यहाँ पर आ जाएगा करंटली एक्टिव केवाईसी के इस सेक्शन में। उसके बाद जो ये अपना pf का पैसा एडवांस में निकालना है या फिर ट्रांसफर करना है या फिर पूरा pf का पैसा निकालना है, वो ये कर सकते हैं। तो यही मैं आपसे कहना चाहूँगा कि आपने सारे तामझाम कर लिए, केवाईसी भी दोबारा करवा ली, नाम भी अपडेट करवा लिया, उसके बावजूद भी आपकी केवाईसी बार बार रिजेक्ट कर करी जा रही है, बैंक की तरफ से रिजेक्टेड आ रहा है, रिमार्क आ रहा है rejected due to name mismatch. तो आपसे रिक्वेस्ट है जो है एक नया बैंक अकाउंट जो है ना ओपन करवा लो, किसी भी बैंक में जाकर, एसबीआई में करवा लो। अगर आप एसबीआई का कर रहे थे रिजेक्ट हो रहा था तो पीएनबी में करवा लो, या फिर जो है पीएनबी का कर रहे थे तो एसबीआई में करवा लो, ठीक है। नया बैंक अकाउंट नंबर जो है एक खुलवा लो और उसको यहाँ पर जो है ऐड करने की रिक्वेस्ट सबमिट करोगे तो यहाँ पर देख सकते हो आपकी जो रिक्वेस्ट है वो जो है बैंक की तरफ से अप्रूव हो जाएगी और आपको किसी भी तरीके का कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। और यहाँ पर देख सकते हो रिक्वेस्ट जो चली गई है कहाँ पर गई है, कंपनी के पास, नियोक्ता के पास। यहाँ पर आपको बता दूं कि जब बैंक अकाउंट नंबर ऐड करने की रिक्वेस्ट सबमिट करते हैं pf uan अकाउंट के साथ लिंक करने की, सीड करने की, तो पहले बैंक की तरफ से अब वेरीफाई होती है और जैसे बैंक की तरफ से वेरीफाई हो जाएगी उसके बाद आपकी जो कंपनी है, आपका जो नियोक्ता है, उसके पास रिक्वेस्ट जाती है और जैसे कंपनी अप्रूव कर देगी उसके बाद जो आपका बैंक अकाउंट नंबर अपडेट हो जाएगा, लिंक हो जाएगा आपके pf uan अकाउंट के साथ। तो मैंने आपको बता दिया। देखिए वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाती है जब मैं आपको जानकारी शेयर करता हूं, मैं चाहता हूं कि आपको पूरा अच्छी तरह से एक्सप्लेन करूं, अच्छी तरह से समझाऊं। एक मिनट दो मिनट में आप, अगर आपको बताऊंगा तो आपको आधी अधूरी जानकारी मिलेगी। मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखाता हूं जिससे कि आपको स्टेप बाय स्टेप दिखे भी कि हाँ यार यहाँ पर ये चीज़ें होती हैं, यहाँ पर ये ऑप्शन है, यहाँ पर ये चीज़ें आती हैं, यहाँ पर ये रिमार्क आता है। तो वीडियो इससे इसलिए थोड़ी सी लंबी हो जाती है, तो माफ़ी चाहूँगा। काफ़ी सारे भाई कहते हैं वीडियो थोड़ी लंबी कर देते हो, तो भाई क्या करूँ, अच्छी तरह से एक्सप्लेन करता हूँ, अच्छी तरह से आपको समझाता हूँ ना, तो वीडियो ऑटोमेटिक लंबी हो जाती है। मैं चाहता नहीं हूँ कि वीडियो लंबी करूँ, मैं क्यों चाहूँगा यार इतनी गर्मी में जो है बैठ कर जो है इतनी लंबी वीडियो खींचूँ, है ना, तो ऑटोमेटिक लंबी हो जाती है। तो मैंने आपको दिखा दिया, देख सकते हो यहाँ पर आईएफसी में, यहाँ पर एसबीआई, एसबीआई बैंक में इन्होंने नया अकाउंट ओपन करवाया है और जैसे ऐड करा इनका जो है वेरीफाई हो गया बैंक की तरफ से। पहले कौन सा कर रहे थे, PUNB Punjab national bank का। तो यही आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, सारे आपने हथकंडे अपना लिए तो ये लास्ट हथकंडा जो है ना, ये लास्ट जो है ना मैं, मैं आपको बता रहा हूँ, ये काम और करके देख लो भाई, 101% आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। बैंक में जाओ, किसी भी बैंक में, वहां पर जाकर बोलो कि अपना अकाउंट ओपन मेरे को करवाना है, आधार कार्ड, पैन कार्ड और फोटो ले जाओ, बैंक में जाओगे तुरंत बैंक अकाउंट वाले भी बैठ अकाउंट ओपन करने में कोई दिक्कत नहीं है, तुरंत अकाउंट ओपन कर देते हैं। और जब अकाउंट ओपन हो जाए तो तुरंत मत करना, एक दो दिन छोड़ के उसके बाद फिर ऐड करने की रिक्वेस्ट सबमिट करना, 101% गारंटी लेता हूं आपकी जो है प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। तो ये काम आप जरूर कर लीजिएगा। या फिर अगर आप नया बैंक अकाउंट ओपन ओपन नहीं करना चाहते, आपके पास एक से ज़्यादा बैंक अकाउंट नंबर है, तो जो दूसरा बैंक अकाउंट नंबर है वो आप ऐड करके देख सकते हो। अगर वो ऐड करते हो बैंक की तरफ से वेरीफाई हो जाता है तो ओके है। अगर उसमें भी यही प्रॉब्लम आती है तो नया बैंक अकाउंट अकाउंट जो है ना ओपन आप करवा लो। नया बैंक अकाउंट जब ओपन करवाएंगे, लिंक कर लेना, सीड कर लेना, उसके बाद जो है फुल एंड फाइनल सेटलमेंट के लिए अप्लाई कर रहे हो तो फुल एंड फाइनल सेटलमेंट कर लो, पूरा pf का पैसा आपका निकल जाएगा, विड्रॉ हो जाएगा, अकाउंट में पैसे आ जाएंगे, उसको निकाल लो। उसके बाद दो चार महीने के बाद अकाउंट क्लोज करवाना है तो क्लोज भी करवा सकते हो, बाकी तो क्लोज करवाने का क्या फ़ायदा, बैंक अकाउंट नंबर आगे तो जो है काम ही आते हैं। तो जैसी आपकी इच्छा, मैं तो आपको जस्ट बता रहा हूँ, आपको गाइड कर रहा हूँ, बाकी स्टेप जो भी मैं आपको बता रहा हूँ स्टेप लेना या फिर नहीं लेना वो आपके ऊपर निर्भर करता है। तो मैंने आपको कंप्लीट जानकारी दे दी इसके बारे में। आशा करता हूँ ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और टेलीग्राम चैनल को अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। आज की वीडियो में इतना ही था। अगर आपके मन में कुछ डाउट रह गया है, कुछ सवाल रह गया तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आपका जो भी कमेंट रहे उसका आंसर देने की। मिलते हैं जल्द एक और नई जानकारी, एक और नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Take care.